Hello, good morning to all class seventh. जो बच्चे हिंदी पढ़ते हैं, उन हिंदी पढ़ने वाले बच्चों के लिए आज हम एक नया पाठ लेकर आपके सामने आए हैं। पाठ तेरह, आत्मविश्वास, भाग एक, पेज नंबर है नाइन्टी सेवन। कहानी लिखने वाले राइटर, लेखक कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी है, जिन्होंने इस आत्मविश्वास कहानी को लिखा है। वो अपने बारे में और जीवन के सच्चाई के बारे में मनुष्यों को जीवन के इन कटु सत्यों से अवगत कराने की उन्होंने भरपूर कोशिश की है। लेखक कहता है कि अपने ऊपर भरोसा रखना, अपने प्रतिद्वंदी की शक्ति का सही आकलन करना, मन में बिना किसी डर, बिना किसी निस्वार्थ लोभ के मनुष्य को अपने ऊपर विश्वास रखकर सही काम, सही निर्णय लेने की क्षमता के बारे में सोचना चाहिए। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी कहते हैं इस आत्मविश्वास कहानी में, बलि से कौन लड़ सकता है महाराज, क्यों ऐसी उसमें बात क्या है। बलि जो था वो एक बहुत बड़ा राजा, एक बहुत बड़ा ताकतवर था। महाराज उसे ऐसा वरदान प्राप्त है कि जो उसके सामने आता है उसकी आधी ताकत उस बलि के अंदर आ जाती थी और वो उसे आसानी से पछाड़ देता है। रामायण काल के समय की बात है। आप देख रहे होंगे तस्वीर में <clears throat> Ramchandra ji पेड़ की आड़ में छिपकर बलि पर धनुष बाण चला रहे हैं। ऐसा उसको वरदान था कि उसके सामने अगर कोई युद्ध करने आता तो सामने वाले प्रतिद्वंदी की आधी ताकत बलि के अंदर चली जाती, जिससे बलि और ताकतवर हो जाता था। सुग्रीव ने राम से अपने भाई बलि के संबंध में ये बात कही और ये बात इतनी पक्की थी कि राम की आ, इन बातों से बाली के सामने आकर उसे नहीं लड़े और उसे पेड़ की आड़ से ही उन्होंने अपना निशाना बनाया। ऐसा रामायण काल में माना जाता था। दूसरे की सामने वाले की आधी ताकत अपने में खींच लेने की शक्ति का जो वरदान बलि को प्राप्त था वो हम सबको भी प्राप्त है, पर दुर्भाग्यवश ये है कि हमने कभी उसका कोई उपयोग नहीं किया। इसलिए विरोधी हमें पीटते रहे और हम उस पीटने को अनिवार्य समझकर, ज़रूरी समझकर हम खुद ही पीटते चले गए। सच बात तो यह है कि जब कोई विरोधी हमारे सामने आता है तो हम अपनी आत्महीनता से, कायरता से, कुसंस्कार से, आत्मविश्वास की कमी से विरोधी को और अपना बल तोले बिना ही उसे अपने से शक्तिशाली मान लेते हैं। बस ये मानना हमारी आधी शक्ति हो जाती है और वो आधी शक्ति हमारे विरोधी को प्राप्त इस अर्थ में हो जाती है कि हम, अब आगे देखिए, यहाँ लिखा है, उससे आधे रह जाते हैं। हम में आत्मविश्वास हो तो उससे हम विरोधी को आत्महीन कर सकते हैं, उसकी आधी शक्ति अपने में ले सकते हैं। आत्मविश्वास का सबसे बड़ा दुश्मन है दुविधा, संकट, मुसीबत, क्योंकि दुविधा एकाग्रता को नष्ट कर देती है, आदमी की शक्ति को बांट देती है। बस वो आधा इधर और आधा उधर इस तरह खंडित होकर रह जाता है। कहानी लिखने वाला जो राइटर है प्रभाकर जी, वो कहते हैं कि मेरे एक मित्र अपनी पत्नी के साथ जंगल में एक पेड़ के नीचे बैठे बात कर रहे थे। बात करते करते पत्नी सो गई। वो उपन्यास पढ़ने लगे। अचानक उन्होंने ये देखा, लगा सामने से भेड़िया चला आ रहा है उन्हीं की तरफ। भेड़िया एक खूंखार जानवर होता है। वो इतने घबरा गए कि पत्नी को सोता छोड़कर ही वहां से भाग खड़े हुए। भाग्य से किस्मत से कुछ ही दूर पर उन्हें एक बंदूकधारी शिकारी सज्जन मिल गए। वो उनके पैरों में गिर पड़े, मेरी पत्नी को बचाइए, भेड़िया उसे खा रहा है, वो गिड़गिड़ाया। शिकारी दौड़ा दौड़ा उनके साथ पेड़ के पास आया तो उनकी पत्नी यथापूर्व पहले की तरह सो रही थी। भेड़िया उसके पास रखी टोकरी में मुंह डालते पूरियां खा रहा था। कहाँ है भेड़िया? शिकारी ने बंदूक साधते हुए पूछा तो कांपते हुए वो बोले, वो है तो सामने। शिकारी बहुत जोर से हंस पड़ा, भले मानुस, अरे इंसान, वो बेचारा कुत्ता है, क्या बात हुई है? वही कि भय ने उन्हें, डर ने उन्हें आत्मविश्वासहीन कर दिया, अपने ऊपर विश्वास उन्हें बिल्कुल भी नहीं रहा। तो हमने आपको यहाँ तक पढ़ाया और इससे आगे का जो भाग दो है वो हम आपको कल पढ़ाएंगे। आप इसको एक बार पढ़ लीजिए और समझ में नहीं आए तो आप पूछ लीजिए। धन्यवाद।